खाल ही में UPSC का रिजल्ट आया जिन कैंडिडेट्स का सेलेक्शन हुआ उनकी खूप चर्चा हुई इस बीच एक घर की तस्वीरे भी वाइरल हुई बुलन शेहर में जूपड़ी किसी और की नहीं बलकि UPSC पास करने वाले पवन कुमार की है अस्थाई रसोई की छट मिटी के चूले पर बनता खाना और मिटी से लिपी हुई दीवारे ये पवन कुमार की घर की है पवन कुमार के पिता किसान है घर का खाना मा चूले पर पकाती है लेकिन ऐसा नहीं है कि घर में गैस सिलेंडर नहीं है गैस सिलेंडर भी है और चूला भी है बावजुद इसके आखिर क्यों पवन कुमार की घर पर मिट्टी के ही चूले पर खाना बनता है इस सवाल का जवाब उनकी माने लिया अब बिशन कैसी है मैं देख रहा हूं कि अधर आपका चपड़ पड़ा होगा हाँ चपड़ पर वह बारे सो तो हम बड़े परेसा नहीं अभी आप चूला चला रही थी माता जी हम क्यों क्या वज़े है कि आप चूला चला रही है गार में गैस नहीं गैस नहीं है भरी पड़ते थे हम भी ऐसी महनत मजूरी करें है और किया किसान आदमी हम क्या कर सकें विस्ट नहीं हमने महनत मजूरी करके हम यह तक लाए कि बारिश के मौसुम में भी आप इसी छपड़कनी से खाना बना वे हैं पवन भी पढ़ाई कर रहा है क्या दिन चरिया थी पवन की क पड़ते थे और आपने सांती माहूल में और अपनों सांती रखे घर में उपड़ता रहता था आपके नहीं पर इन्वेटर भी लिए लाइप से पड़ाई करते थे पवन कुमार की इपा ने अपने पूरे संखर्ष की कहानी बताई कैसे बेटे ने पढ़ाई की मेहनत मजदूरी करके उन्होंने बेटे को आगे वढ़ाया लेकिन एक बात उन्होंने कही कि उनके पास सिलेंडर है लेकिन उसे भरवाने के पैसे नहीं इतनी महंगाई हो जैस इतनी महंगी है कि उसे लेंडर भरवा ही नहीं पा रही मीडिया में खबर आने के बाद ये विडियो खूब वायरल हुआ लोगों ने अलग-अलग तरह के रियाक्शन दिये विवेक एस प्रकाश नाम के यूजर ने लिखा अब उनका बेटा ये सुनिश्चित करेग इसलिए बेचारों ने खुद ही लाब ना लिया हूँ वरतमान में भी नागरिगों के पास पका घर ना होना किसी की नाकामी है दीपक कुमार ने टुटर पर लिखा गैस भराने के लिए पैसे नहीं है इसलिए चूला जलाना पड़ रहा है ये हकीकत है नियू इंडिया की बेटा यूपीसी पास कर गया तो ये बात सामने आ गई परना कौन पूछने जा रहा है देश में अमृत काल चल रहा है संग लोग सेवा आयोग यानी यूपीसी ने मंगलवार को सिवल सर्विस एग्जाबिनेशन दोहजार तेस का रिजल्ट जारी किया था जिसमें एक अधित श्रिवास्तव ने औल इंडिया रैंक हासिल की है वहीं पवन कुमार को यूपीसी में 249 वी रैंक हासिल हुई है